चिट्ठी आई है, चांदी जैसा रंग है तेरा, जैसे गानों से लोगों के दिलों पर राज करने वाले Pankaj Udhas अब नहीं रहे। Pankaj Udhas ने फरीदा से शादी की थी। इस शादी से उनकी दो बेटियां नायाब और रीवा हुई। दोनों म्यूजिक इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है। नायाब अपना म्यूजिक बैंड चलाती है और कई शोज भी ऑर्गेनाइज करती है। हाल ही में पंकज और फरीदा ने नायाब की शादी भारतीय क्लासिकल म्यूजिशियन ओजस अधिया से की थी। वहीं छोटी बेटी रीवा लाइमलाइट से दूर रहती है। पंकज ग्रेजुएशन कर रहे थे, वहीं फरीदा एयर होस्टेस थी। एक दिन पंकज के पड़ोसी ने उनकी मुलाकात फरीदा से कराई। पहली मुलाकात में ही पंकज फरीदा को दिल दे बैठे। उन्होंने फरीदा से दोस्ती की और मुलाकातों का दौर शुरू हो गया। एक दूसरे के साथ वक्त बिताते बिताते दोनों एक दूसरे के करीब आ गए और शादी करने का फैसला किया। हालांकि दोनों के प्यार के बीच धर्म की दीवार आड़े आ गई। फरीदा के पिता रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर थे, इस वजह से पंकज बहुत डर गए थे, लेकिन उन्होंने हिम्मत से काम लिया और फरीदा के पिता से बात करके उनके घर पहुंच गए। पंकज की बातों ने फरीदा के पिता का दिल जीत लिया और वे दोनों शादी के लिए मान गए। Pankaj Udhas ने ढेरों एल्बम और गानों के चलते कई सालों तक इंडस्ट्री पर राज किया। आखिरी बार उन्होंने रात भर तन्हा रहा गाना गाया था। ये गाना राज बब्बर और जीनत अमान की फिल्म दिल तो दीवाना है का था। गज़ल गाने के अलावा पंकज अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते थे। वे अपने लाइव परफॉर्मेंस और गानों की झलकियाँ अपने चैनल पर शेयर करते रहते थे। मीडिया रिपोर्ट की माने तो उनकी नेटवर्थ तकरीबन 24 से 25 करोड़ रुपए है।